I welcome every one of you in the name of Jesus Christ one more time to hear the God's word.
प्रभु यीशु मसीह के बहुमूल्य नाम में मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ परमेश्वर के अनमोल वचन सुनने के लिए।
My beloved brothers and sisters, in the last episode when I was talking,
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, पिछले एपिसोड में जब मैं आपसे चर्चा कर रहा था,
uh, the Lord God has commanded the first son Adam. He said he gave the whole world but kept one tree separate.
सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने आदम को आज्ञा दी थी। आदम को उसने सब कुछ दिया, लेकिन एक पेड़ उसने अलग रखा, एक वृक्ष को उसने अलग रखा था।
Uh, Genesis chapter 2 verse 17 it says,
उत्पत्ति अध्याय दो वचन सत्रह में ये कहता है,
There is a tree who knows good and evil, that you don't eat it. If you eat of it, you shall surely die. God told him.
भले और बुरे के ज्ञान का एक वृक्ष है और उसका फल तू कभी न खाना, अगर तू उसका फल खाएगा तो तू निश्चय ही मर जाएगा, इस तरह से कहा।
My son, the whole world is yours.
मेरे पुत्र, सारा संसार तुम्हारा है,
You, you rule over the world.
तुम पूरे संसार के ऊपर में राज्य करो, लेकिन एक पेड़, उस पेड़ का फल नहीं खाना, ऐसे कहा।
But one tree. Don't eat from that tree. If you eat of it, you shall surely die.
अगर तुम उसका फल खाओगे तो निश्चय ही मर जाओगे।
Why that tree?
वो वृक्ष क्यों?
I explained the last episode.
पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया था,
On the particular tree, it is speaking of that one enemy, his name was Lucifer. God threw him away from heaven and put him down and he tied him there on the tree. That's what it is.
एक शत्रु है जिसका नाम लूसीफर है। परमेश्वर ने उसे स्वर्ग से निकाल दिया, पृथ्वी पर गिरा दिया और उसने उस पेड़ से उस शत्रु को बाँध कर रखा था। उसने उस पेड़ से उस लूसीफर को बाँध कर रखा था, इसलिए उस पेड़ का फल खाने को मना किया।
That's why that is a place for him.
यानी ये तो उसके लिए जगह थी जहाँ पर लूसीफर था।
It is a, it is a place for Lucifer
ये लूसीफर की जगह थी
on the earth till such time the judgment is done to him.
इस पृथ्वी पर। जब तक कि उसका न्याय न किया जाए, उसे वहाँ पर बंधा हुआ रखा था।
Till such time it is proved to be this person is a murderer, he is a sinner, he is rebelled against God.
इस बात को साबित करने के लिए कि ये तो हत्यारा है, ये पापी है, इसने परमेश्वर के विरुद्ध में बलवा किया है, ये सब कुछ साबित करने के लिए।
Because God is a righteous judge.
परमेश्वर तो धर्मी न्यायाधीश है, ये हम जानते हैं।
Even though he did sin,
हालाँकि उसने पाप किया,
God could have punished him at that time.
परमेश्वर उस समय उसे दंड दे सकता था,
No, God is a righteous judge.
लेकिन परमेश्वर तो धर्मी न्यायाधीश है।
Ev- everything he does it righteously.
जो कुछ भी वो करते हैं वो तो धार्मिकता से ही करते हैं, वो तो धर्मी न्यायाधीश हैं।
My beloved, that's the reason he kept that.
मेरे प्रिय लोगों,
He told his son, don't eat that tree.
यही कारण है कि परमेश्वर ने अपने पुत्र आदम से कहा कि उस पेड़ का फल न खाना।
Then what happened,
और फिर उसके बाद क्या हुआ?
my beloved?
मेरे प्रिय लोगों,
Then there comes on the tree, there comes a serpent.
उस पेड़ पर वहाँ पर वो सांप आता है।
That serpent, the Bible tells in Revelation chapter 12, verse 9,
प्रकाशित वाक्य अध्याय 12 वचन 9 में बाइबल हमें उसके बारे में बताती है
that old serpent is called Satan. He's a devil.
कि वो पुराना सांप जिसे इब्लिस कहते हैं, जिसे शैतान कहते हैं,
So he's a devil. He's an old serpent. He's a devil. He's Satan.
वो तो शैतान है, ये तो पुराना सांप है, यही तो इब्लिस है।
This snake, this serpent started speaking to his wife, Eve.
और ये जो सर्प है ये आदम की पत्नी हव्वा से बात करने लगा।
He started making conversation with her.
वो उसके साथ में वहाँ पर बातचीत करने लग गया।
When he made a conversation with this wo- woman, Eve, wife of Adam,
जब उसने स्त्री से यानी आदम की पत्नी से इस तरह बातचीत की
he asked a question to her.
तो उसने उससे एक सवाल पूछा, इस तरह पूछा,
Did God said not to eat all the t- fruit of the trees?
क्या परमेश्वर ने कहा कि इस वाटिका के किसी भी पेड़ का फल नहीं खाना? ऐसे उसने पूछा।
At that time, beloved, she responded to him.
और उस समय प्रिय लोगों, हव्वा ने उसे प्रत्युत्तर दिया, यानी उसने सर्प से कहा,
She said, We can eat all the tree except one tree. If you eat it or touch, not to eat, not to touch. If you eat, you'll die on the day.
हम इस वाटिका के सभी पेड़ का फल खा सकते, बस एक पेड़ को छोड़कर, न उसे छूना न उसे खाना, नहीं तो हम मर जाएँगे, ऐसे परमेश्वर ने कहा है।
These are all written in Genesis chapter 3.
और ये उत्पत्ति अध्याय 3 में हमें बताया गया है।
Chapter 3, it is written clearly.
अध्याय 3 में ये बहुत ही स्पष्ट रूप में लिखा गया है।
Listen this word.
इस वचन को सुनिए।
Genesis chapter 3, verse 4, we listen.
उत्पत्ति अध्याय 3 वचन 4 यहाँ पर हम पढ़ते हैं।
Attentively listen this.
इसे गौर से सुनिए। Then the serpent said to the woman, you will not surely die.
The serpent said to the woman, You will not surely die.
सर्प ने स्त्री से कहा कि निश्चय ही तुम नहीं मरोगे।
Genesis chapter 2, 17, God said, You will surely die.
उत्पत्ति 2:17 में परमेश्वर ने उससे कहा था कि तुम निश्चय ही मर जाओगे, ऐसे आदम से कहा था।
God said, if you eat, you will surely die.
परमेश्वर ने कहा, अगर तुम इसका फल खाओगे तो तुम निश्चय ही मर जाओगे।
Serpent said, you will not surely die.
और सर्प ने कहा कि तुम निश्चय ही नहीं मरोगे, इस तरह से उसने कहा।
He said a lie to them.
उसने हव्वा से झूठ कहा था।
He deceived them, cheated them,
उसने उसे भरमाया, उसे धोखा दिया था, उसने झूठ बोला था।
told a lie. What happened?
और फिर क्या हुआ?
Woman, they disobeyed God and obeyed the voice of the enemy. The
उस स्त्री ने परमेश्वर की आज्ञा भंग की और शत्रु की बात मानी, लूसीफर की बात उसने मान ली।
Now, God has given to the man whole world under his control,
अब परमेश्वर ने सारा संसार मनुष्य के नियंत्रण में कर दिया था
and he has said to him, advised him, my son, don't do this. If you do it, you will surely die.
और उसने उससे कहा था, हे मेरे पुत्र, तू ऐसा मत करना, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम निश्चय ही मर जाओगे।
There comes a serpent comes and say, you eat it, you will not die.
और फिर सर्प आकर ये कहता है कि तुम ये फल खाओ और तुम निश्चय ही नहीं मरोगे।
Whose voice they obeyed?
तो उन्होंने किसकी बात मानी?
This first man, Adam,
इस पहले मनुष्य आदम ने
whose voice?
किसकी आवाज उसने सुनी?
He has exercised his own choice
उसने अपने चुनाव का उपयोग किया
because he got full choice.
क्योंकि उसके पास चुनाव का पूरा अधिकार था
He obeyed the voice of the enemy.
और उसने शत्रु की बात मान ली।
He disobeyed the voice of Father.
उसने पिता की आज्ञा जो थी उसको भंग कर दिया।
Here, not only that they ate the fruit,
यहाँ पर केवल उसने वो फल ही नहीं खाया,
there is something else happened that place.
यहाँ पर इस जगह पर और भी कुछ हुआ, यहाँ पर कुछ और भी हुआ।
Something else happened. It is not happened in one day
ये सब कुछ एक दिन में नहीं हुआ,
because the devil, the serpent came and have conversation with them for a long time.
क्योंकि शैतान ने आकर उससे काफी समय तक बातचीत की।
He might have taken few time, few time,
कई बार उसने आकर उससे बात की,
but he has deceived them.
लेकिन शैतान ने उन्हें भरमा दिया था।
What happened actually?
सच में क्या हुआ था?
The Bible tells us a very word is Isaiah chapter 28.
Bible हमें स्पष्ट बताती है, यशायाह अध्याय 28 में ये बहुत स्पष्ट रूप में बताती है।
He, if you read verse 15, 16 and 17,
अगर आप वचन 15, 16 और 17 पढ़ेंगे,
beloved, understand it what happened there.
प्रिय लोगों समझ लीजिए कि यहाँ पर क्या हुआ था,
You know, uh, because what happened, they said they have made an agreement and a covenant with the enemy.
क्योंकि यहाँ पर यह कहता है कि उन्होंने शत्रु के साथ में वाचा बांधी।
They made, they both of them, they, this man and this, they made an agreement, they made a covenant with the wicked devil.
इस पुरुष ने और स्त्री ने शैतान के साथ, उस दुष्ट शैतान के साथ में वाचा बांध ली
The devil deceived this man
और शैतान ने इस मनुष्य को धोखा दिया था
That some exchange has been taken place.
और यहाँ पर किसी तरह से कुछ लेन देन हुई।
What is that exchange?
और ये लेन देन क्या थी?
My beloved, God already made a place for the devil, Lucifer, and his angels.
मेरे प्रिय लोगों, परमेश्वर ने उस शैतान यानी लूसीफर और उसके दूतों के लिए एक जगह बनाई थी।
That, that is called death and hell.
उसे तो मृत्यु और नरक कहते हैं,
Eternal fire and death, eternal fire and hell.
और वो तो नरक की अनंत काल की आग है।
He already made for him.
उसने इसे पहले से इसके लिए बना लिया था।
But what did happen here?
और फिर यहाँ पर क्या हुआ?
The devil has given the death to Adam and the hell to Adam. They made an agreement there.
यहाँ पर शैतान ने मनुष्य को मृत्यु दी और उसे नरक दिया और उसके साथ में वाचा बांधी, सहमति की।
And also, and also the man has accepted that and he has taken lie, he has taken as his refuge.
और मनुष्य ने भी उसे स्वीकार किया और अपने शरण के लिए उसने उस झूठ पर विश्वास किया
And also falsehood is start hiding.
और इसलिए वो झूठ बोलने लगा और छिपने लग गया था।
Beloved, it is written, we'll hear the word.
प्रिय लोगों, ये लिखा हुआ है, हम इसे सुनेंगे।
See what is written, Isaiah chapter 28, verse 15. Understand it, my beloved.
यशायाह अध्याय 28 वचन 15 में जो लिखा है, आप इस बात को समझ लीजिए। Because you have made covenant with death and with Sheol you have made an agreement.
Covenant with death. You have made an agreement with the Sheol.
When the overflowing scourge passes through, it will not come to us.
It will not harm to us.
For we have made lies our refuge,
Lie as refuge.
and our falsehood we have hidden ourselves.
Falsehood we have hidden ourselves. See that what is happened there?
Therefore, thus says the Lord God, Behold, I lay in Zion a stone for your foundation, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation.
Mm. Mm.
Whoever believes will not act hastily. Also, I will make justice the measuring line and righteousness the, the plummet. The hail will sweep away the refuge of lies, and the water will overflow the hiding place.
There God comes, my beloved.
यहाँ पर परमेश्वर आते हैं प्रिय लोगों।
When He made this agreement, when He made this covenant with the death and hell,
जब उसने मृत्यु और नरक के साथ में ये वाचा बांधी थी, उस समय परमेश्वर आते हैं।
God comes and said to him,
परमेश्वर आकर उससे कहते हैं,
Your agreement will not stand.
तुम्हारी जो सहमति वो बनी नहीं रहेगी,
I will annul it.
मैं इसे खत्म कर दूँगा, मैं इसे कैंसिल कर दूँगा, मैं इसे नाश कर दूँगा, ये बनी नहीं रहेगी।
I will cancel it. I will destroy it. It's not going to stand. God promised at that time.
परमेश्वर ने उस समय प्रतिज्ञा की थी।
My beloved brother and sister, when he made this agreement with the devil,
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, शत्रु शैतान के साथ में ये सहमति की गई थी,
When he has, when God said not to eat, but he disobeyed and he obeyed the voice of the enemy,
जब परमेश्वर ने कहा कि ये फल नहीं खाना और उसने आज्ञा भंग की और उसने शत्रु की बात मानी और वो फल खा लिया, तो फिर वहाँ पर क्या हुआ?
what happened there? The devil, the Lucifer, he took the whole world under his control.
जो शैतान है, जो लूसीफर है, उसने सारे संसार को अपने नियंत्रण में ले लिया
He took this man as his captive.
और उसने इस मनुष्य को अपना गुलाम बना लिया।
Hello, beloved brother and sister.
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों,
This has happened to the human being.
मानव जाति के साथ यही तो हुआ था।
The devil, the sin entered into this man. The man became captive to him.
और शैतान के द्वारा जब पाप इस मनुष्य में आ गया और मनुष्य जो है वो तो उसका गुलाम हो गया
And the whole world has, whatever his property has gone into the hand of the devil, took over the whole world.
और पूरा संसार यानी जो कुछ भी मनुष्य का था वो शैतान ने अपने हाथों में ले लिया, वो सब कुछ उसने मनुष्य से ले लिया।
The devil has become the god of this world.
और शैतान इस संसार का ईश्वर बन बैठा, वो संसार का ईश्वर बना।
The devil has taken over the position of Adam
और शैतान ने आदम का जो स्थान था वो ले लिया
and he put the man under his control.
और मनुष्य को अपने नियंत्रण में ले लिया, अपना गुलाम बनाया।
This is what happened.
यही तो हुआ है।
When he obeyed, he became completely naked.
और जब उसने उसकी बात मानी तो मनुष्य जो था वहाँ पर पूरी तरह से विवस्त्र हो गया, वो पूरी तरह नंगा हो गया।
The man became naked there. That means all that the man had,
इसका मतलब जो कुछ भी मनुष्य के पास में था उसका सारा वो अधिकार, जगह, सारा राज्य जो उसके पास था, सारा अधिकार जो उसके पास में था, सारी धन संपत्ति जो उसके पास थी,
all that position, all the rulership, all authority, all the riches, everything he took over, everything he has taken, captured.
सब कुछ, सब कुछ उससे छीन लिया गया, उससे ले लिया गया।
The man became naked, he is helpless, he is slave of the devil.
और मनुष्य तो नंगा हो गया, वो असहाय हो गया और वो तो शैतान का गुलाम बना।
From that day, from that day, my beloved, understand that this has happened.
और उस दिन से मेरे प्रिय लोगों, समझ लीजिए कि ये हुआ है।
Bi- Bible says to us, that time Almighty God came.
Bible हमसे कहती है, उस समय सर्वशक्तिमान परमेश्वर आए, वो आदम के पास आए।
He came to Adam. Bible says Genesis chapter 3 verse 9.
उत्पत्ति तीन नौ में बाइबल ये कहती है, वचन कहता है,
God came and called him.
परमेश्वर ने आकर आदम को पुकारा, हे आदम, हे मेरे पुत्र, तू कहाँ पर है?
Adam, my son, where are you? Where are you?
तू कहाँ पर है?
My son, where are you?
मेरे पुत्र, तू कहाँ पर है?
Every time whenever I come, you come running to me.
जब भी मैं आता था तो तू हमेशा दौड़कर मेरे पास में आता था।
Today I found him nowhere. Where are you now?
आज तू कहीं पर नहीं दिख रहा है, तू कहाँ पर है?
Then Adam said, I am hiding here
तब आदम ने कहा, मैं यहाँ पर छिपा हुआ हूँ क्योंकि मैं विवस्त्र हूँ, मैं सब कुछ खो बैठा हूँ, मैं सब कुछ खो बैठा हूँ,
because I am naked. I lost everything. I lost everything. I lost, I am naked now.
मैं तो अभी नंगा हूँ, ऐसे कहा, इसलिए मैं छिप रहा हूँ।
So there I am hiding. My beloved, this happened.
मेरे प्रिय लोगों, ये हुआ है।
The great tragedy of human being.
ये तो मानव जाति की सबसे बड़ी ऐसी दुखद घटना है।
This tragedy happened at the very beginning, about 6,000 years from now.
और ये जो दुखद घटना है लगभग 6000 साल पहले हुई, बिल्कुल शुरुआत में ही।
The enemy deceived the man and he has taken rulership.
शत्रु ने मनुष्य को धोखा दिया और उसने पूरा अधिकार ले लिया।
From that day till 4,000 years, 2,000 years before till Jesus born,
उस दिन से, यानी 2000 साल पहले जब यीशु मसीह का जन्म हुआ उस समय तक
man was completely 100% under the control, captivity of the enemy.
मनुष्य तो पूरी तरह से अपने शत्रु शैतान की बंधुआई में था।
This his only aim is to destroy the human being.
उसका लक्ष्य यही था कि पूरी मानव जाति को वो नाश कर दे,
To destroy him, kill the human being.
कि मनुष्यों को नाश करें, कि वो मनुष्य जाति को खत्म कर दे,
Take this human being, take the Son of God and the generation to eternal hellfire.
कि मनुष्य को यानी परमेश्वर के पुत्रों को अनंतकाल की आग में लेकर जाए। यही उसका लक्ष्य था और यही तो वो कहता है।
That is what he's saying. My beloved brother, this has happened.
मेरे प्रिय भाइयों, यही तो हुआ है।
Bible says like this.
बाइबल इस तरह से कहती है।
Then God asked a question.
और फिर परमेश्वर ने ये सवाल पूछा,
Who he, he said, I'm naked.
उसने कहा कि मैं तो नंगा हूँ।
And God asked, Who told you that you are naked?
परमेश्वर ने पूछा कि तुझसे किसने कहा कि तू विवस्त्र है?
Did you eat the tree that I told you not to eat?
क्या तूने उस पेड़ का फल खाया है जिसे मैंने खाने के लिए मना किया था?
He asked his son Adam.
उसने अपने पुत्र आदम से ये पूछा।
Adam told God, The woman that you have given me,
आदम ने परमेश्वर से कहा, जो स्त्री तूने मुझे दी है, इस स्त्री ने,
that woman told me to eat, so I ate.
उस स्त्री ने मुझे ये फल खाने के लिए कहा तो मैंने इसे खा लिया।
Then he called the woman.
फिर उसने स्त्री को बुलाया, तूने ऐसा क्यों किया है?
Why did you do this? And she said, The serpent deceived me.
और उसने कहा, जो सर्प है उसने मुझे धोखा दिया है,
The devil deceived me.
शैतान ने मुझे धोखा दिया है और इसलिए मैंने ये फल खाया है।
I ate it. That's what Genesis chapter 3:13.
उत्पत्ति 3:13 में यही तो लिखा हुआ है।
We'll hear that word Genesis chapter 3:13. What did she say?
And the Lord God said to the woman, What is this you have done?
What is this you have done?
The woman said, The serpent deceived me,
The woman said, The serpent deceived me, I ate.
and I ate.
You see the question?
तब यहोवा परमेश्वर ने स्त्री से कहा, तूने ये क्या किया है? स्त्री ने कहा, सर्प ने मुझे बहका दिया, तब मैंने खाया।
See that word?
इस वचन को देखिए।
Beloved, why I, I am telling all these things? We should know the root cause of the problem of the human being.
मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मनुष्य जाति की जो समस्या है उसकी जड़ को हमें समझना होगा।
The root cause of the problem of man.
मनुष्य की समस्याओं के लिए जड़ का कारण ये क्या है, ये हमें जानना होगा।
This is what where the man fell.
और मनुष्य यहीं पर तो गिर गया
This man was deceived by the devil and took over the man from that day.
और शैतान ने जो है मनुष्य को धोखा दिया और उस दिन से उसने मनुष्य को अपने हाथ में गुलाम बनाया, मनुष्य को उसने अपने हाथ में ले लिया।
My beloved brother and sister, that time God told the serpent,
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, उस समय परमेश्वर ने सर्प से कहा, परमेश्वर ने शैतान से कहा,
God told the devil, God told the Satan,
परमेश्वर ने शैतान से कहा,
because you have done this,
तूने ऐसा किया है इसलिए
the seed of a woman will come and crush your head.
स्त्री का जो बीज है वो आएगा और वो तेरे सिर को कुचल देगा।
God told him.
परमेश्वर ने उससे कहा था,
He said, Your agreement, your fraudulent way of agreement and deception will not stand. I will annul it.
उसने कहा कि तेरा ये झूठ और तेरी ये जो झूठी सहमति ये काम नहीं करेगी, मैं इसे नाश कर दूंगा, ऐसे परमेश्वर ने कहा।
A seed of a woman will come.
स्त्री का वंश आएगा,
He will come and crush head.
वो आकर तेरे सिर को कुचल देगा।
Beloved, understand this.
प्रियो, इसे समझ लीजिए।
The love of God.
परमेश्वर का मेमना, परमेश्वर ने जो प्रतिज्ञा की थी
What God has promised, a seed of a woman will come and crush your head, Satan.
कि शैतान स्त्री का बीज आएगा, उसका वंश आएगा और तेरे सिर को कुचल देगा, ऐसे कहा था।
Will come and crush your head.
वह आकर तेरे सिर को कुचल देगा, तू बच नहीं सकेगा।
You can't escape. I will annul it.
मैं निश्चय ही इसे खत्म कर दूंगा
I will do the righteous judgment.
और मैं धार्मिकता से न्याय करूंगा,
I will, I will justify it.
मैं न्याय करूंगा।
This is what God did at the time.
और उस समय परमेश्वर ने यही तो किया।
My beloved, this is what Bible says.
मेरे प्रिय लोगों, Bible यही तो कहती है।
Then, because the sin entered into one man, one man may become captive of this evil.
और फिर पाप तो एक मनुष्य में आया और एक मनुष्य इस बुराई का गुलाम हो गया, वो इसका गुलाम बन गया।
From that day, all the generations that have taken birth on this earth,
उस दिन से आगे हर एक पीढ़ी जो इस पृथ्वी पर जन्मी है, हर एक व्यक्ति जो इस पृथ्वी पर जन्मा है, जो इस पृथ्वी पर जन्मा है,
everyone born on this earth with the sin in them and the death penalty in them.
और वो तो निश्चय पाप में है और उन पर मृत्यु की आज्ञा है।
Bible says Romans chapter 5 12.
रोमियो पाँच बारह में बाइबल कहती है, Therefore just as through one man sin entered the world,
Therefore, just as through one man sin entered the world,
And death through sin,
and death through sin,
and death spread to all man because all man sinned.
death spread to all men because all men sin.
इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इस रीति से मृत्यु सब मनुष्यों में फैल गई क्योंकि सबने पाप किया। इस रीति से मृत्यु सब मनुष्यों में फैल गई।
My beloved brother and sister,
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों,
because of this reason, because of that one man, all the people that were born after that,
इस कारण से ही, इस एक मनुष्य के कारण उसके बाद में जितने भी लोग जन्मे हैं
including me and you, all the people of the world,
उसमें मैं भी हूँ और आप भी हैं। संसार के सभी लोग,
everyone was born in sin.
सभी लोग तो पाप में जन्मे हैं,
The nature of sin,
पाप के स्वभाव में जन्मे हैं।
the nature of the devil,
और ये तो शैतान का स्वभाव है, ये बुराई से भरा हुआ स्वभाव है, इसमें कुछ भी अच्छाई नहीं है।
full of evil. There is no good in that. They are all born in sin.
और सभी जो मनुष्य पाप में जन्मे हैं,
Sin came upon every person.
पाप तो हर एक व्यक्ति पर आया है और ये तो उनके खून में चला गया है।
It's all there in their blood. Corrupted blood.
ये तो भ्रष्ट ऐसा खून है।
The first man blood corrupted.
पहले मनुष्य का खून भ्रष्ट हो गया, उसका खून भ्रष्ट हुआ, और जो सभी मनुष्य जन्मे हैं वो पाप में जन्मे हैं।
All, all the people that were born in sin. And the death came.
और फिर मृत्यु आई।
The wages of sin is death.
पाप की मजदूरी तो मृत्यु है,
So the death spread to all men.
और मृत्यु सभी मनुष्यों में फैल गई, इस तरह कहता है।
Today, when you see that,
आज के दिन जब आप इसे देखते हैं,
every single person that was born on Adam,
हर एक व्यक्ति जो कि आदम से जन्मा है
there are two enemies inside.
उसके अंदर में दो शत्रु होते हैं, एक तो पाप है और दूसरी मृत्यु है।
One is sin, another is death. Death means the place that is prepared for the devil and his angels.
मृत्यु का मतलब है ऐसी जगह जो कि शैतान और उसके दूतों के लिए तैयार की गई है,
That is called death and hell.
उसे ही मृत्यु और नरक कहते हैं।
Eternal fire.
ये तो अनंत काल की आग है,
That is a place called death.
ये तो मृत्यु नाम की जगह है।
My beloved, how to escape?
मेरे प्रिय लोगों, उससे कैसे बचे?
How to escape?
उससे कैसे बचे?
How to come out of this sin?
कैसे इस पाप में से बाहर आए?
How to come out of this death?
कैसे इस मृत्यु से बाहर आए?
That is the reason.
यही तो कारण है।
2000 years ago,
2000 साल पहले सर्वशक्तिमान परमेश्वर वो यहाँ पर एक मनुष्य के रूप में आए।
the God Almighty, He came here as a man. His name is Jesus.
उसका नाम यीशु मसीह है।
His name is Jesus.
उसका नाम यीशु मसीह है।
God so loved the world.
परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा, उसने यीशु मसीह को दिया।
He gave Jesus Christ. He came here.
वो यहाँ पर आए
Anyone who believes the Lord Jesus,
और हर कोई जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है वो कभी नहीं मरेंगे,
they will never die. They, they will have life eternal.
वो तो अनंत जीवन प्राप्त करेंगे।
That name Jesus is called Savior.
इसका मतलब यीशु तो उद्धारक है, वो हमारे रक्षक हैं।
He is the one who saves you from the sin.
और वही तो है जो आपको पाप से बचाते हैं,
He is the one who saves you from the death.
और वही तो हैं जो आपको मृत्यु से बचाते हैं और वो आपको अनंत जीवन देते हैं।
He'll give you the life eternal. This good news must be preached to all over the world.
ये सुसमाचार तो सारे संसार में प्रचार किया जाना चाहिए
That's what the gospel is preached now.
और यही तो सुसमाचार प्रचार किया जा रहा है पिछले 2000 साल से।
Last 2000 years. This good news.
ये सुसमाचार है।
What the Lord Jesus Christ has done to us.
प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए क्या किया है।
Beloved brother and sister, I will continue this message.
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं इस संदेश को आगे जारी रखूँगा
What the Lord has done for us,
कि प्रभु ने हमारे लिए क्या किया है और हमें क्या करना है, हम कैसे इससे बच सकते हैं, कैसे हम उद्धार पा सकते हैं।
what we have to do, how we can escape, how we'll get salvation, how we'll know the truth.
हम सच्चाई को जानेंगे।
I'll continue it in the next episode.
अगले एपिसोड में हम इसे आगे देखेंगे।
But in the meantime, please take a Bible,
और इस बीच में आप बाइबल लीजिए, Bible खोलिए, Bible पढ़िए, इस वचन पर मनन कीजिए, तो आप सत्य को जानेंगे
open the Bible, read the Bible, meditate this word. You will know the truth. You will understand what happens in the world.
और संसार में क्या हुआ आप समझ पाएँगे।
We will know what Jesus done.
यीशु ने क्या किया इसे जानेंगे।
We will know how much God loved us.
परमेश्वर ने हमसे कितना प्रेम किया ये जानेंगे।
It's all recorded in the Bible.
ये सब कुछ बाइबल में है।
Beloved, our life is more important than anything else in the world.
प्रिय लोगों, हमारा जीवन तो इस संसार में बाकी सारी बातों से बढ़कर महत्वपूर्ण है।
Our life.
आपका जीवन, जब आप इस सत्य को जानेंगे, जब आप प्रभु को जानेंगे, तो आप सदा के लिए जिएँगे, आप अनंत जीवन पाएँगे।
When you know the truth, when you know the Lord, you will live forever. You will have eternal life. By knowing this truth, you can live this earth in peace and joy.
इस सत्य को जानने के द्वारा इस पृथ्वी पर आप बड़ी शांति और बड़े आनंद से जी पाएँगे।
At the same time, when you leave this body, you will go and stay with God forever and ever.
और जब इस देह को छोड़कर जाएँगे तो हमेशा के लिए प्रभु के साथ में, परमेश्वर के साथ में रहेंगे, उसके राज्य में रहेंगे।
That's God's, God's desire.
यही परमेश्वर की इच्छा है
All men must be saved.
कि सभी मनुष्यों का उद्धार हो,
Everyone should have life eternal.
कि हर एक के पास अनंत जीवन हो।
My beloved, you are blessed by hearing this word.
मेरे प्रिय लोगों, इस वचन को सुनकर आपने आशीष पाई है।
When you are listening this truth,
जब आप इन सत्यों को सुनते हैं,
internally you'll have a desire that I want to know this truth more and more.
आपके भीतर में इच्छा उत्पन्न होगी कि मैं सच्चाई को और ज़्यादा जानना चाहता हूँ।
Since you have the desire, God the Holy Spirit will help you to know it and you will find the life.
जब ये इच्छा होगी, पवित्र आत्मा आपकी मदद करेगी कि आप इसे जानें और आप जीवन प्राप्त करेंगे।
You will live forever.
आप सदा के लिए जीवित रहेंगे।
We'll pray.
आइए प्रार्थना करते हैं।
Father, I want to thank you and praise.
You for this dear people.
पिता परमेश्वर, इन प्रिय लोगों के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ।
They're all watching, they're listening, O Father.
ये सब देख रहे हैं प्रभु, ये गौर से सुन रहे हैं।
Open the understanding, O Lord.
हे प्रभु, आप इनकी समझ खोलिए
They may able to know the truths.
ताकि ये सच्चाई को समझ सके,
They may able to come into the knowledge of the truth
ताकि ये सत्य के ज्ञान को समझ सके।
so that they may able to take a decision to receive you, Lord.
प्रभु जी, ये लोग आपको स्वीकार करने का निर्णय ले सकें।
By receiving you, they will live forever.
आपको स्वीकार करने के द्वारा ये सदा सदा के लिए जिएँगे और ये आपको महिमा देंगे पिता।
We give you glory, Father. In Jesus' name we pray.
यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं, आमेन, आमेन।
Amen. Amen. God bless you, my children.
प्रभु की प्यारी संतानों, प्रभु आपको आशीष दे।
God has already blessed you.
उसने आपको पहले ही आशीष दे दी है।
You have to know this truth.
आपको ये सत्य जानना है।
My people are destroyed, lack of knowledge.
और लोग तो ज्ञान की कमी के कारण नाश होते हैं।
All the words are coming to you for bringing knowledge to you.
और ये सारे वचन आपके पास इसलिए आते हैं कि आपको ज्ञान दे सके।
Decision maker is you.
निर्णय लेने वाले तो आप ही हैं, ये आपके हाथों में हैं।
It is in your hand. And the Lord richly bless you.
प्रभु आपको बहुतायत से आशीष दे, यीशु के नाम में, आमेन।
In Jesus' name, amen.